Hi dear friends, Multitech के यूट्यूब चैनल में आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ नया टॉपिक के बारे में कि IC में बूट बूट के पिन का क्या काम होता है। यानी IC में देखे होंगे कई सारे जब सेक्शन आप रिपेयर करते हैं, वोल्टिन का हो गया या आप स्टेप डाउन का करते हैं, बहुत सारे जगह पे करते हैं, यानी जिस सेक्शन में मॉस्फेट लगा होता है उसमें बूट का जो पिन होता है उस बूट के पिन का क्या काम होता है। और ये पिन जो होता है काफ़ी इंपॉर्टेंट पिन होता है और इस चीज़ों को हमें जानना होता है अच्छी तरीके से कि ये आपको अगर ये ख़राब हो जाए तो क्या फॉल्ट आएगा बोर्ड में, अगर ये नहीं आता है तो क्या दिक्कत है, या ये आपका बोर्ड में अगर ओके है तो कैसे पता करेंगे कि ये सारे चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा इस वीडियोस के अंदर। बाकी इसके अलावा इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ पे जो है अगर आपको भी Laptop Repairing का कोर्स करना है तो हमारे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज हमारे पास जो कोर्स है वो आपका दोनों ही टाइप का कोर्स अवेलेबल है, यानी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही कोर्स में आपको ऑनलाइन करना है तो ऑनलाइन के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या W W dot multitech institute dot com पर जा कर के विजिट कर सकते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि IC में Boot पिन का क्या काम होता है। तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि बूट का पिन जो लगा होता है हमारे बोर्ड में या हमारे IC में जो लगा होता है बूट का जो पिन होता है, आपने देखे बहुत सारे सेक्शन देखा होगा, जैसे स्टेप डाउन सेक्शन है या आपका चार्जिंग का ही सेक्शन है यानी चार्जिंग IC है या रैम का है, व्हाटएवर जो भी है जिसके अंदर यानी मेन और सपोर्टिंग जो मॉस्फेट लगा होता है, इवन डेस्कटॉप का हो या Laptop का हो, किसी भी सर्किट का हो, यानी जहां पे वो IC अगर मॉस्फेट को कंट्रोल करता है तो उसमें 100% बूट का पिन होगा, राइट। बूट का पिन मैं आपको बता दूं कि ये देखिए, ये हमारा बूट का पिन होता है जिसका नाम बूट के नाम से हो सकता है या बी वी एस टी के नाम से हो सकता है या बी एस टी के नाम से होता है या बी एस के नाम से होता है। इन सभी नाम में से कोई भी आपको एक नाम देखने को मिल सकता है। तो इसमें से अगर कोई भी नाम लिखा हुआ है तो उसको आप समझ जाना है कि बूट का पिन है। तो चलिए आपको मैं बताता हूं कि बूट का पिन से आप क्या पता कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला कि अगर मान लीजिए इस IC के ऊपर फॉर एग्जांपल हमने 19 वोल्ट दिया, बाकी IC पे आप जानते होंगे कि IC हमारा कब वर्क करता है। IC को जब तक इनेबल नहीं मिलेगा, यानी ईएन जब तक इनेबल नहीं मिलेगा तब तक IC हमारा काम नहीं करता है। लेकिन कुछ बोर्ड में आप जैसे कि देखो वोल्टिन सेक्शन का IC ले लो, या आप रैम सेक्शन का ले लो या व्हाटएवर कोई भी IC लेते हैं, और जिस IC के अंदर मानते हैं कि ऑफ बोर्ड में ही वोल्टेज आ रहा है, किसमें आ रहा है? IC के ऊपर ऑफ बोर्ड में ही वोल्टेज आ रहा है, तो इस IC के अंदर जो ऑफ बोर्ड में ये जो हमारा बूट का पिन है, ये जो हमारा बूट का पिन है, तो इस पे वोल्टेज क्या होना चाहिए। तो ये क्योंकि बेसिकली क्या करता है, IC का जो ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर, जिस तरीके से मान ले कि IC का एक तरीके का सेल्फ टेस्ट का पिन होता है, अगर ये वोल्टेज नहीं मिल रहा है, सपोज मान लीजिए यहां पे 19 वोल्ट इनपुट मिल रहा है, यानी IC को क्या हो रहा है, इनपुट मिल रहा है, लेकिन बूट का जो वोल्टेज होता है, तो इस पे आपको वोल्टेज बूट के पिन पे जो वोल्टेज मिलेगा वो मिलेगा आपको 5 वोल्ट। कितना मिलेगा? 5 वोल्ट मिलेगा। अगर ये 5 वोल्ट मिल रहा है, यानी ऑफ बोर्ड में अगर IC की वीसीसी मिल रहा है और बूट के पिन पे ये 5 वोल्ट नहीं मिल रहा है, तो आप पहले तो इस पिन को ग्राउंड से चेक कर लें कि कहीं शॉर्टिंग तो नहीं है। अगर शॉर्टिंग नहीं है फिर भी 5 वोल्ट नहीं मिल रहा है, तो 100% आपके बोर्ड में IC क्या है, खराब है, यानी फॉल्ट है। IC को रिप्लेस कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। और एक चीज और मैं आपको बताता हूं कि यदि ये पिन खराब हो जाता है या इस पिन का ये जो रजिस्टर लगा होता है वो एलवीआर रजिस्टर होता है, यानी लो वैल्यू रजिस्टर होता है। अगर ये रजिस्टर आपके बोर्ड में से खराब हो जाए तो बोर्ड में क्या फॉल्ट होगा? अगर ये रजिस्टर मान लीजिए एलवीआर है, ये ओपन हो जाता है या ये कैपेसिटर खराब हो जाता है, तो उस केस में क्या होगा, आपने बहुत सारा अगर Laptop रिपेयरिंग करते होंगे या कई सेक्शन को पे काम करते होंगे तो आपको पता होगा ऑलरेडी कि ऐसा फॉल्ट बहुत सारे आते हैं। अगर ये रजिस्टर या कैपेसिटर खराब हो जाता है तो उसमें दिक्कत क्या आती है कि जैसे इस पे 19 वोल्ट आ रहा है और जैसे ही आप बोर्ड को ऑन करोगे, अगर स्टेप डाउन का है तो उसमें क्या होगा कि जैसे ही आप पावर लगाओगे, यानी पावर जैसे Laptop में कनेक्ट करोगे, स्टेप डाउन का जो मॉसफेट है वो शॉर्ट हो जाएगा आपका। स्टेप डाउन का मॉसफेट क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। अगर ये रजिस्टर खराब हो गया या ये कैपेसिटर खराब हो गया, जैसे ही पावर लगाओगे आपका क्या हो जाएगा, मॉसफेट शॉर्ट हो जाएगा। अदर रैम सेक्शन में अगर लगा हुआ है तो जैसे बोर्ड ऑन करेंगे, जैसे बोर्ड को ऑन करोगे तुरंत ही मॉसफेट क्या हो जाएगा आपका, शॉर्ट हो जाएगा। तो बेसिकली इस पिन को चेक करना हमारे लिए कंपलसरी होता है और इस पिन को यदि आप चेक नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं आप बोर्ड को रिपेयर करने से रह जाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि 90% लोग देखते हैं कि मॉसफेट अगर ख़राब होता है तो जनरली क्या करते हैं, वो चेक नहीं करते, डायरेक्टली मॉसफेट को बदल देते हैं और बोर्ड को ऑन कर देते हैं। कई बार क्या होता है कि कई बार अगर मॉसफेट का दिक्कत होता है वो तो रिजॉल्व हो जाता है, लेकिन कई बार ऐसा भी सिचुएशन में आप फंस जाते हैं कि जैसे ही मॉसफेट को आपने चेंज कर दिया और दोबारा बोर्ड ऑन किया और मॉसफेट क्या हो गया, शॉर्ट हो गया।
इसी तरीके से बार बार अगर ऐसा हो रहा है आपके साथ तो उस केस में आप ये इस बूट के पिन को चेक करें। अगर बूट के पिन पे अगर वोल्टेज नहीं आएगा तो उस केस में यही होगा कि मॉस्फेट आपका जो है, मेन मॉस्फेट जो है वो बार बार शॉर्ट होगा, क्योंकि ये मेन मॉस्फेट से यानी मेन मॉस्फेट पे जैसे ही वोल्टेज आता है तो यहाँ पर एक तरीके से इसको क्या करता है, पल्स के जरिए रोक करके रखता है वोल्टेज को कि डायरेक्टली आउट ना हो जाए। अगर ये पिन नहीं होता तो मॉस्फेट शॉर्ट होने के वजह से ये सप्लाई आगे जहां कहीं भी जाता है तो ये सीधा 19 वोल्ट यहाँ ट्रांसफर करता है, आगे जो भी सेक्शन लगा होता है उसको खराब कर देता है। तो इस चीज़ों का ध्यान रखें कि कोई भी सेक्शन है और उसमें आज मैंने सिंपल सा एक पिन के बारे में बताया कि Boot पिन के बारे में कि बूट का पिन का क्या काम होता है। तो आप ये चीज़, आई होप कि आप ये चीज़ें समझ गए होंगे। अगर आपके पास भी कभी ऐसा सिचुएशन आता है तो उससे आप इजीली रिपेयर कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.